हेलो दोस्तों, Drishti PCS चैनल पर आपका स्वागत है। तो हम आपके सामने एक बार फिर लेकर के आए हैं साप्ताहिक खबरों पर आधारित जो पीसीएस से संबंधित, पीसीएस परीक्षाओं से संबंधित स्पेशल प्रोग्राम है, उस पर आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। तो स्पेशल करंट अपडेट आज का हमारा विषय है, जिसमें देश भर से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण खबरें हैं किसी भी परीक्षा में पूछी जा सकती हैं, उन पर चर्चा करेंगे। पहला सवाल देखते हैं। तो नेपाल ने वंचितों को lpg gas stove cylinder के वितरण के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो नेपाल इस तरह के समझौते करता रहता है, इसलिए हमें बताना है कि कौन सा देश इस बार के समझौते में शामिल हुआ है। ऑप्शन है भारत, चीन, बांग्लादेश या इनमें से कोई नहीं। तो जाहिर सी बात है कि हमारे देश से संबंधित ही मामला होगा। तो नेपाल ने एक एमओयू साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरटेकिंग, किसके साथ? भारत के साथ, जिसके अंतर्गत भारत और नेपाल आपस में इस तरह के जो प्रस्ताव है उसको आगे बढ़ाएंगे और भारत की मदद से यहाँ पर lpg gas stove, gas cylinder और उससे जुड़ी जो भी एक्सेसरीज है उनका वितरण किया जाएगा नेपाल के तीन प्रमुख जिलों के अंतर्गत। तो इसके तहत बीस दशमलव चार नौ मिलियन नेपाली रुपीस का यहाँ पर उपयोग किया जाना है, भारत सरकार की मदद है उसमें। और ये जो एमओयू है इसके तहत कौन-कौन से जिले शामिल हैं नेपाल के? इसमें होगा सरलाही, रौताहात और सप्तारी, और ये है मधेश प्रदेश के अंतर्गत ये जिले आते हैं। तो भारत ने नेपाल के साथ या नेपाल ने भारत के साथ ऐसा समझौता किया है। इसका उत्तर है ऑप्शन ए यानी भारत। अगला सवाल, Pusa Krishi Vigyan Mela 2022 का आयोजन किस मंत्रालय के तत्वावधान में किया गया है? तो पूसा कृषि मेला एक आयोजन किया गया था 2022 का, हमें बताना है किस मंत्रालय के साथ ऐसा जो है उसके साथ मिलकर के किया गया। ऑप्शन है कृषि एवं ग्रामीण उद्योग मंत्रालय, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय या फिर मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय। तो केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर के मार्गदर्शन में जो भारतीय कृषि अनुसंधान है यानी आईएआरआई, इसके द्वारा तीन दिवसीय Pusa Krishi Vigyan मेले का उद्घाटन किया गया था और इसके तहत केंद्रीय किसान कल्याण मंत्री इसमें शामिल थे। इसका मतलब है कि इसका उत्तर जो हमें मिला वह उत्तर है कि कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, ऑप्शन बी। तो इसके सहयोग से Pusa Krishi Vigyan Mela आयोजित किया गया था। अगला सवाल, सीआईएसएफ का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही अच्छा सवाल है, जो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल है उनके अंतर्गत जो भी सवाल बनते हैं हमें जानना चाहिए। ऑप्शन है आठ मार्च, नौ मार्च, दस मार्च या फिर ग्यारह मार्च।
तो इसका उत्तर है 10 मार्च। 10 मार्च को सीआईएसएफ का स्थापना दिवस मनाया जाता है और 1969 में इसकी स्थापना की गई थी। तो सीआईएसएफ का पूरा नाम है the central industrial security forces, जो भारत की छह पैरामिलिट्री फोर्सेस में से एक है। और ये है, ये जो सेवा है ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स यानी गृह मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करती है और भारत के जो भी औद्योगिक संस्थान है उनको सुरक्षा प्रदान करने का प्रयास करती है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी 10 मार्च को इसका आयोजन किया गया। अगला सवाल, भारत का सबसे समावेशी साहित्य उत्सव जिसको कहते हैं साहित्योत्सव, इसका आयोजन कहाँ किया गया है? ऑप्शन है जयपुर, भोपाल, प्रयागराज या फिर नई दिल्ली। तो भारत का सबसे समावेशी साहित्य उत्सव जिसे साहित्य उत्सव कहते हैं, 10 से 15 मार्च 2022 तक इसका आयोजन नई दिल्ली में किया जा रहा है। और फेस्टिवल ऑफ लेटर्स 2022 भारत की आज़ादी की 75वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में आयोजित समारोह का एक हिस्सा होगा और इस कार्यक्रम का विषय जो है स्वतंत्रता या स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ा होगा। इसके अलावा इसमें भारत के स्वाधीनता आंदोलन से संबंधित जो महत्वपूर्ण किताबें हैं, जानकारियां हैं, उनको भी यहाँ पर प्रदर्शित किया जाएगा। उनसे संबंधित भी एक स्टॉल लगाई जाएगी जिसमें इनके बारे में जानकारियां लोग ले सकेंगे। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी यानी नई दिल्ली। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। हाल ही में कौन सी भारतीय महिला क्रिकेटर वनडे विश्व कप में संयुक्त रूप से सर्वाधिक विकेट लेने वाली गेंदबाज बन गई हैं? ऑप्शन है दीप्ति शर्मा, राजेश्वरी गायकवाड़, झूलन गोस्वामी या फिर स्नेह राणा। तो अनुभवी भारतीय तेज गेंदबाज हैं झूलन गोस्वामी, आप सब इनसे परिचित ही होंगे। तो इन्होंने आईसीसी महिला वनडे विश्व कप में संयुक्त रूप से सर्वाधिक विकेट लेने का खिताब बनाया है और सर्वाधिक विकेट लेने वाली गेंदबाज बन गई हैं। तो न्यूजीलैंड के खिलाफ 2022 महिला क्रिकेट विश्व कप मैच में एक विकेट लेने के साथ ही उन्होंने यह कीर्तिमान हासिल कर लिया। और ऑस्ट्रेलिया की लिन फुलस्टन के विश्व कप में उनतालीस विकेट के 34 साल पुराने रिकॉर्ड की बराबरी उन्होंने कर ली। तो इसके अलावा अन्य कौन से प्रमुख जो खिलाड़ी रही हैं उनका अगर हम नाम लें तो पांच प्रमुख गेंदबाजों में सबसे अधिक विकेट लेने वाले की बात कर रहे हैं विश्व कप में। तो इंग्लैंड की कैरोल होजेस जिन्होंने सैंतीस विकेट लिए हैं, क्लेयर टेलर जिन्होंने 36 विकेट लिए हैं, ऑस्ट्रेलिया की हैं कैथरीन फिट्सपैट्रिक इन्होंने 33 विकेट लिए हैं। तो इस तरह के कुछ नाम इस लिस्ट में शामिल हैं और अब झूलन गोस्वामी जी का नाम भी इसमें शामिल हो गया है। ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। ठीक, अगला सवाल क्या कहता है?
विश्व किडनी दिवस कब मनाया जाता है? ऐसे भी सवाल इंटरेस्टिंग होते हैं। तो जो भी हमारे बॉडी पार्ट्स हैं, हार्ट का हो गया, किडनी का हो गया, तो उसके बारे में जागरूकता मनाने के लिए ऐसे दिवसों का आयोजन किया जाता है। इसमें बताना है 10 मार्च, 11 मार्च, 12 मार्च या फिर 13 मार्च। तो 10 मार्च को विश्व किडनी दिवस मनाया जाता है और इसका जो मनाने का प्रमुख उद्देश्य है वो यही है कि लोगों को किडनी के स्वास्थ्य के बारे में जागरूक करना, कैसे किडनी से संबंधित जो बीमारियां हैं उनको कम किया जाए, किस तरह के खान पान को अपनाया जाए, किस तरह की लाइफस्टाइल को अपनाया जाए ताकि इस तरह की बीमारियों से लोग बच सके। तो ऐसा कहा गया है कि नमक का सेवन कम करने से किडनी से संबंधित जो बीमारियां हैं वे कम होती हैं। इसके अलावा हम अगर अपने जो फूड हैबिट्स है उसमें फास्ट फूड जैसी चीज़ों को कम करके घर का साफ सुथरा खाना खाएं तो हमारी किडनी बेहतर तरीके से काम कर सकती है। पूछा गया है कब दिवस मनाया गया जागरूकता का, तो 10 मार्च को मनाया गया। ठीक, अगला सवाल, केंद्रीय आयुष तथा पत्तन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री श्री सर्बानंद सोनोवाल ने कहां पर यूनानी चिकित्सा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया? ऑप्शन है हमारे पास लद्दाख, हैदराबाद, नई दिल्ली और श्रीनगर। तो जो मंत्री जी हैं उन्होंने श्रीनगर में अच्छे स्वास्थ्य और सेहत के लिए यूनानी चिकित्सा में आहार और पोषण विषय पर एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया है। यानी इसकी थीम को एक बार अगर हम फिर से दोहरा लें तो अच्छे स्वास्थ्य और सेहत के लिए यूनानी चिकित्सा में आहार और पोषण, ये उसकी थीम रखी गई थी। तो यूनानी चिकित्सा के क्षेत्र में जो भी अनुसंधान है उनको और बेहतर करने के लिए एक उत्कृष्टता केंद्र के रूप में यहाँ पर एक डेवलपमेंट किया जाएगा और इस सम्मेलन में इस तरह की बातें बताई गई हैं। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह है ऑप्शन डी, यानी श्रीनगर में ऐसा आयोजन किया गया। अगला सवाल, हाल ही में यून सुक योल किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? ये भी एक ऐसा फैक्ट है जो जानना जरूरी है, खासकर उन देशों के साथ जिसके साथ भारत के संबंध अच्छे हैं। ऑप्शन है हमारे पास दक्षिण कोरिया, ताइवान, मलेशिया और इंडोनेशिया। तो नाम सुनकर ऐसा लग सकता है कि किसी भी देश से संबंधित व्यक्ति हो सकते हैं, तो ये दरअसल दक्षिण कोरिया से संबंधित है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यून सुक योल को जीत के लिए, इलेक्शंस हुए थे, इलेक्शंस में जीत के लिए राष्ट्रपति बनने पर उनको बधाई दी है। और ये पीपल पावर पार्टी से आते हैं, जो कि वहाँ का एक कंजर्वेटिव धड़ा माना जाता है। हालांकि हमारे लिए बहुत आवश्यक नहीं है ये जानना, लेकिन फिर भी थोड़ी जानकारी होनी चाहिए, तो इसलिए इनको बधाई दी गई है, इसलिए ये खबरों में है। तो दक्षिण कोरिया इसका सही जवाब है। चलिए।
अगला सवाल, महिला सुरक्षा के लिए किस राज्य पुलिस ने Claim Your Public Place नामक कैंपेन चलाया है? तो हाल ही में जो विश्व महिला दिवस आयोजित किया गया है उसके तहत कई सारी चीजें आयोजित की गई थी पूरे देश भर के अंतर्गत, उन्हीं को यहाँ पर खबरों में लिया जा रहा है। ऑप्शन है तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक या फिर महाराष्ट्र। तो केरल में इस तरह का एक प्रयास किया गया है जहां पर महिलाओं को सेफ फील कराने के लिए इस तरह का एक कैंपेन चलाया गया है, यानी Claim Your Public Place. इसका प्रमुख मकसद ये रहा कि जो महिलाएं हैं उनको इस बात की श्योरिटी हो सके कि जो भी उनका सार्वजनिक स्थान है जहाँ पे वो निकलती हैं वो सुरक्षित है, और रात में भी किस तरह से अगर यदि कोई महिला वहां से गुजरती हैं तो उनको भी सुरक्षा की भावना महसूस हो सके। तो ये जो कैंपेन है ये 8 से 10 मार्च तक चलाया गया था इंटरनेशनल वीमेंस डे यानी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर। तो केरल से इसका संबंध है, यानी इसका सही जवाब है ऑप्शन बी केरल। ठीक, अगला सवाल, देश के किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी भगवान बुद्ध की झुकी हुई मूर्ति का निर्माण किया जा रहा है? तो खासकर भारत के अंतर्गत पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए और एक ऐसा स्थान जो भगवान बुद्ध से संबंधित है, तो आप इसका उत्तर गेस कर पा रहे होंगे। ऑप्शन है हमारे पास हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार और सिक्किम। तो सही जवाब इसका आपने गेस कर लिया है, बिहार ही इसका सही जवाब है। तो भारत की सबसे बड़ी रिक्लाइनिंग स्टेचू यानी झुकी हुई जो मूर्ति है भगवान बुद्ध की, उसका निर्माण किया जा रहा है बोध गया में, और इसे बुद्ध इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन जो है वह इसका निर्माण करवा रहा है। तो 100 फीट ऊंची है यह प्रतिमा, लंबी है यह प्रतिमा और 30 फीट ऊंची है। चूंकि बुद्ध इसमें लेटे हुए मुद्रा में है, ध्यान की मुद्रा में दिखाए गए हैं, तो इस हिसाब से इसका निर्माण किया जा रहा है। और जो इसका निर्माण है 2019 से ही शुरू किया जा चुका था, और इसमें जो मटेरियल यूज किया जा रहा है वो है फाइबर ग्लास, और कोलकाता के जो कारीगर हैं वे इसका निर्माण कर रहे हैं। ठीक, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी बिहार। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। भारत के किस शहर ने देश का पहला 100% महिलाओं के स्वामित्व वाला एफएलओ औद्योगिक पार्क खोला है? ऑप्शन है हमारे पास मुंबई, हैदराबाद, बेंगलोर या फिर नई दिल्ली। तो हैदराबाद सिटी के अंतर्गत देश का पहला 100% महिलाओं के स्वामित्व वाला एफएलओ इंडस्ट्रियल पार्क खोला गया है, ताकि जो भी महिलाएं हैं, महिला उद्यमी हैं, उनको इस तरह का सहयोग मिल सके और वे अपने बिजनेसेस को इस तरह के पार्क में ऑपरेट कर सके। देखिए, ऐसे पार्क जो होते हैं वो एक तरह से बेसिकली क्या होता है कि ओवरऑल जो इस तरह की इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज होती हैं उनको एक जगह पर स्थापित करने का प्रयास किया जाता है और उसके लिए जो भी उपयोगी चीज़ों की आवश्यकता होगी अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए वो एक लिमिटेड एरिया में ही उसी जगह पर उपलब्ध करा दी जाती हैं, ताकि जो भी उद्यमी हैं उनको इधर उधर भटकना ना पड़े और सभी सुविधाएं उनको वहीं पर मिल जाए। तो जो एफएलओ इंडस्ट्रियल पार्क है इसके तहत 25 ग्रीन प्रोजेक्ट्स शुरू किए जा चुके हैं या किए जा रहे हैं हैदराबाद के अंतर्गत। और एफएलओ का मतलब हुआ यहाँ पर फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन। तो ये यहाँ पर इस पार्टनरशिप में शामिल हुआ है तेलंगाना सरकार के साथ, जिसके तहत इन महिलाओं को यहाँ पर सहायता की जा रही है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी हैदराबाद। अगला सवाल, भारत सरकार ने किसको राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण यानी एनएफआरए का अध्यक्ष नियुक्त किया है? सीधा सीधा सिंगल लाइन क्वेश्चन है। ऑप्शन है प्रवीण कुमार तिवारी, हिमांशु त्यागी, अजय भूषण पांडे या फिर संजय सिंह। तो पूर्व वित्त सचिव रहे हैं अजय भूषण पांडे, उन्हें नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी यानी एनएफआरए का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है और ये जो नियुक्ति है तीन साल के लिए की गई है। तो पांडे जी उन्नीस सौ चौरासी बैच के महाराष्ट्र कैडर के आईएएस अधिकारी रहे हैं और रेवेन्यू सेक्रेटरी के पद से रिटायर हुए हैं पिछले साल। इसके अलावा एक और बात जो हमें जाननी चाहिए वो ये कि इनका जो पद है इन्हें तीन वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो जाए उस तक दिया जाएगा, यानी दिया गया है। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वह क्या है? ऑप्शन सी यानी अजय भूषण पांडे। चलिए अगला सवाल देखते हैं। राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत कहां पर Petascale Supercomputer जिसे PARAM Ganga कहा गया है इसकी स्थापना की गई है? ऑप्शन है आईआईटी दिल्ली, आईआईटी मद्रास, आईआईटी कानपुर या फिर IIT Roorkee. तो सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत IIT Roorkee में एक Petascale Supercomputer जिसका नाम है PARAM Ganga इसको स्थापित किया गया है। तो सुपर कंप्यूटिंग मिशन जिसमें भारत का बहुत ज्यादा यहाँ पर हमको उत्साह देखने को मिल रहा है, हम इस तकनीक को बढ़ावा दे रहे हैं। तो राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन को इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय जिसे हम मेटी के नाम से भी जानते हैं, इसके जरिए स्थापित किया जा रहा है एवं विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी विभाग भी इसमें शामिल है, यानी ये तीनों चीजें कंबाइंड है। इसके अलावा सीडेक की बात आती है, इसमें centre for development of advance computing और भारतीय विज्ञान संस्थान भी इसके कार्यान्वयन में शामिल हैं। तो हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि किसने कहाँ पर इसे स्थापित किया गया है, तो IIT Roorkee इसका सही जवाब है। चलिए, हाल ही में किसने भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम के साथ मिलकर यूपीआई 123 पे को लॉन्च किया है? तो डिजिटल तकनीक के तहत जो भी डिजिटल हम फाइनेंस सिस्टम को बढ़ाना चाह रहे हैं उसमें इस तरह का एक नया सर्विस शुरू की गई है यूपीआई 123, किसने लॉन्च की है बताना है। आरबीआई, नीति आयोग, वित्त मंत्रालय या फिर उपर्युक्त सभी।
तो आरबीआई इसमें शामिल है। आरबीआई ने एनपीसीआई यानी National Payment Corporation of India के साथ मिलकर के यूपीआई 123 पे लॉन्च किया है 9 मार्च को। ये एक सर्विस है जो सामान्य से दिखने वाले जो फीचर फोन होते हैं उसके अंतर्गत डिजिटल पेमेंट को एक तरीके से आसानी से किया जा सकता है। तो इसकी खास बात यह है कि इसमें इंटरनेट की जरूरत नहीं पड़ेगी, विदाउट इंटरनेट इस सुविधा का उपयोग किया जा सकेगा। तो जिन लोगों के पास छोटे वाले फ़ोन होते हैं ऐसे, वे अब इन फ़ोन के जरिए भी जो स्मार्टफोन है उसके तरीके से अपना यूपीआई पेमेंट वगैरह कर सकेंगे, जिससे ऐसे लोग जो सामान्य तौर पर बड़े मोबाइल जैसा बड़े मोबाइलों का खर्च अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके लिए यहाँ पर डिजिटल पेमेंट जैसी सुविधा से जुड़ने में आसानी होगी। इस तरह की सुविधाओं को प्रमोट करने का एक और मकसद आप जोड़ करके देख सकते हैं कि क्योंकि भारत अभी अपना डिजिटल रूपी लॉन्च करने वाला है, तो ऐसी सुविधाएं जब तक सभी लोगों के पास नहीं होंगी तो भारत जिस हिसाब से डिजिटल तकनीक को इससे जोड़ना चाह रहा है वो पूरी सुविधा एक बार में हम उपयोग नहीं कर पाएंगे। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी आरबीआई। ठीक, चलिए अगला सवाल, आजादी का अमृत महोत्सव के तहत किस मंत्रालय ने नए भारत की नारी विषय पर अपने प्रतिष्ठित सप्ताह समारोह का शुभारंभ किया है? ऑप्शन है पंचायती राज मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय या फिर शहरी विकास मंत्रालय। तो नए भारत की नारी जो थीम रखी गई थी 7 से 13 मार्च 2022 तक आयोजन किया जा रहा है। तो भारत सरकार के ग्रामीण विकास मंत्रालय का ग्रामीण विकास विभाग अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके के दौरान ही, यानी जो एक सप्ताह का आयोजन किया जाना था 7 से 13 मार्च 2022 तक, इसके तहत ऐसा आयोजन किया जा रहा है। इसके अलावा इस सप्ताह के दौरान जो ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाली महिलाएं हैं उन पर विशेष ध्यान दिया गया है। तो इसकी जो थीम है नए भारत की नारी रखी गई है और इसका हैशटैग है हैशटैग नए भारत की नारी। तो इस प्रश्न में पूछा गया है कि इस मंत्रालय के साथ आयोजन किया गया है, तो ग्रामीण विकास मंत्रालय इसका सही जवाब है। तो आज के सेशन में इतने जो सवाल हैं उनका अभ्यास आपको करना है। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में कुछ नए सवालों के साथ। तब तक इनका रिवीजन कीजिए, पढ़ाई कीजिए। शुक्रिया।